बुंदेल खंड के जालों में गर्मी शुरू होते ही पानी की समस्या विग्राल होती जा रही है जिसको लेकर आज जिला अधिकारी प्रयंका निरंजन ने नदी गाओ विखास खंड के ग्राम सलेया बुजूर्ग में प्राकतिक जल्स्रोत का निरिक्शन किया और बॉर्टर लेवल काफी फूट नीचे चला जाता है जिसे हेड फंप में पानी आना बंद हो जाता है और लोगों को पानी के लिए जद्दो जहत करनी पड़ती है इसमस्या में निजात दिलाने के लिए जिलाधिकारी प्रयंका निरंजन ने प्राकतिक जल्स्रोतों को सम रिच्चित करने के लिए नदी गाउ विकासकन सलया गाउ जाकर प्राकतिक जल्स रोत का निरिक्षन किया